क्या आपने कभी ऐसे चिमकादर को देखा है जो कि इतना क्यूट होता है कि वो अपनी क्यूटनेस से आपको अपनी पसमें कर सकता है और क्या आपने कभी ऐसे लोमडी को देखा है जो कि छोटी होने के साथ साथ इतनी जादा क्यूट होती है कि आपका उसे छोड़ने का मन ही नहीं करेगा तो आज की इस वीडियो में मैं आपके लिए दुनिया के 10 ऐसे जानबरों के बारे में बताऊँगा जिनकी क्यूटनेस देखके आप भी दंग रह जाएंगे और इन जानबरों को आप अपने घर में भी पाल सकते हैं और इन ही 10 क्यूट एनिमल्स की लिस्ट में एक ऐसा बंदर भी है जिसका साइस सिर्फ आपके हाथ के बरावर ही होता है तो गैस वीडियो को इन तक जरूर देखना क्योंकि आज किस वीडियो में आप सभी को बहुत ज्यादा मज़े आने वाले हैं तो जलिए स्टार्ट करते हैं हम अपनी आज की इस वीडियो को जिस के समय में इसे पालतो पजू के रूप में लोगों के दुवारा उनके बोजा उठाने और उन के लिए पाला करते थे अभी जब आप इसे स्क्रीन पर देख रहे होंगे तो आपको लगी नहीं रहोगा कि इस क्यूट से जानवर से बोजा भी डूलवाये जा सकता है जन्म क इसे पालने के लिए आपको बहुत ही कम रख रखाव की जरूरत होती है लामा बहुत ही भाबुक जानवर होते हैं जो कि इनसानों के आउभाव को बहुत चल्दी समझ लेते हैं और अगर आप इन पर चिलाते हैं या इनको मारते हैं तो यह आपसे तुरंद ही दूर चले जाएंगे और हो सकता है कि बाद में ये आपके पास भी ना आएं और इसे बहुत ही कम इंसान होंगे जो इस क्यूट से इंसान पर चिलाएंगे या इसे मारेंगे क्योगी इस क्यूट से जानवर को देखने के बाद कौन ही इसे मारेगा नमर नाइबर है फिंगर मंकी गैज ये छोटा सा और क्यूट सा दिखने वाला जानवर एक मंकी है जिसे सायद आपने अब से पहले कभी नहीं देखा होगा इसका छोटा साइज होनी के बज़ा से इसे फिंगर मंकी या पॉकेट मंकी भी बोला जाता है ये ना जादा ये मंकी क्यूट है उतना ही जादा इस मंकी को खरीदने के प्राइस भी है इस फिंगर मंकी के एक जोड़े की केमत पांच लाख रूपए से साथ लाख रूपए तक होती है नमर एट पर है बेबी तमंडुआ वीडियो में दिख रहे इस क्यूट से जानवर का नाम तबंड हुआ है सेंट्रल और साउथ अमिर्का के जंगलों और खस के खुले मैदानों में पाये जाने वाला ये जानवर एंटीटर फैमिली का मेंबर है आपको इनके बारे में एक बात जहनकर बहुत हैरानी होगी कि इनके पास खाना चवाने के लिए कोई भी धात नहीं होते हैं ये खाना खाने के लिए अपने सकती साली कीचेट्स पर डिपेंड होते हैं और ये कच्चा या कोई ठोस खाना नहीं खाते हैं इनकी छोटी आखें और गुलावी रंग का सरीर उस पर काले रंग के बने पैटर्न्स दिखाई देते हैं ये सभी चीजें इंसानों को इनकी तरफ खीचती हैं और इसके पतले लंबे मुँ में लगभग 10 इंच लंबी जीव होती है अगर आप इस जानवर को अपना पालतू बना सकते हैं तो आपको सायथ एक बार और सोचने की जरूरत है क्योंकि इसे अपनाना इतना भी आसान नहीं है उसके लिए आपको थोड़ी जादा ही जेव खाली करनी पड़ेगी क्योंकि ये बहुत ही नमकीन खाने का जौकीन होता है और इन्हें सुवस्त और खुस रहने के लिए अलग-अलग प्रकार के खाने की अवस्ष्यक्ता होती है इस तमंडूआ को दुनिया भर में लोग अपना बनाने और पालने के लिए बिताब रहते हैं नमर सेविन पर है बेवी टाइगर ये सुनने के बाद आप में से बहुत सारी लोग सोच रहे होंगे कि भाई टाइगर कौन पालेगा और इसे पाल के कौन अपनी ही मौत को दाबत देगा लेकिन उनाइटीड इस्टेट्स में पालतु टाइगर की मेज़ोरिटी जंगल में रहने वाले टाइगर से ज़ादा है और आपको पता भी होगा कि दुबई में टाइगर्स को कितना ज़्यादा पाला जाता है और दुनिया में टाइगर्स को पैट के तोर पर पालने की तादात बहुत ज़्यादा है जिन में से कुछ सेलिबिटीज भी टाइगर्स को पालना बहुत जादा पसंद करते हैं अलांकि टाइगर्स की देखवाल करना बहुत ही मुश्किल है उन्हें सही ट्रेनिंग देना और उनके खानपान का ध्यान रखना एक आम इंसान के लिए पोचिवल नहीं है लेकिन ये बेबी टाइगर्स बहुत ही मासूम से दिखाई देते हैं इन्हें ठेकने के बाद हर को यही बूल जाता है कि ये कितने जादा खतरनाक हो सकते हैं एक बेबी टाइगर को सिर्फ दूध ही पलाये जाता है जबकि ये पूरी तरह बड़े होने पर एक बार में लगभग 36 किलो मीट आसानी से खा जाते हैं नमबर 6 पर है बेबी स्लॉट्स ये एक बेजीटेरियन एलिमल है जो कि अपनी धीमी गती से हिलने के लिए बहुत ही जादा फेमस है और इसके इसी भजा से इसको आलची जानबर भी बोला जाता है ये इतने प्यारे पालतू जानबर है कि क्रिस्टन बैली जैसे सेलिविटीज इन्हें पालना पसंद करते हैं उन्होंने अपने सोसल मीडिया पर इस क्यूट बेबी सलोट के साथ बहुत सारी वीडियोज पोस्ट की हैं जिन्हें लोगों ने भी बहुत जादा पसंद किया ये बहुत ही हाई मैंटेनेंस क्रियेचर हैं आमतोर पर ये कीडे और पत्ते खाते हैं इनके लिए बंद कमरे में रखना बहुत ही मुश्किल है ये खुले में और पेड़ बौधों के ऊपर ही रहना पसंद करते हैं इस अजगर को देखते ही लोगों को पसीने आने लगते हैं लेकिन हम एसे बहुत से लोग ऐसे होते हैं जो की सापों से बहुत ज़्यादा प्रेम करते हैं और उन्हें उनसे इतना ज़्यादा लगाव होता है कि अजगर जैसे बिसाल जानवर को अपने घर में तक पालते हैं इसकी कुछ प्रजातियां बहुती सुन्दर और आकरसित होती हैं जैसे बैल पाइथन, बोवा कंस्ट्रिक्टर, इन ठंडे खून बाले प्राणियों को आराम दायक रखने के लिए बड़े और गरम पिंजरे के आवस्सक्ता होती है अलाकि कुछ दिलसों में पाइथन को पालने पर प्रतिभंद लगा दिया गया है लेकिन कई कंट्रिज में इसे पालने की अनुमती है ये जानबर बहुती छोटा और प्यारा होता है जिस पे काली और सफेद धारियां होती है कुछ रेखाएं धारीदार होती हैं तो कुछ धब्बेदार होती हैं जो इन्हें सबसे अलग और सांदार बनाती है इसकंक नॉर्मली घर की बिल्लियों के आकार के होते हैं ये 8 से 19 इंच यानि 20 से 48 सेंटीमेटर तक बड़े होते हैं और इनका बज़न लगबग 3 किलो से 7 किलोग्राम तक होता है ये छोटे जानवर USA, कनाडा, दचिड अमेरका और मैक्सिको में पाए जाते हैं इनकी एक बिसेस्ता है जब ये घुसा होते हैं तो ये पीछे से बदबु छोड़ना सुरू कर देते हैं लेकिन जब इने पाला जाता है, तो इनकी इन गरंतियों को हटवा दिया जाता है जिसकी बज़ा से वो इस दुर्गंद को नहीं छोड़ पाते इसके अलाबा इनका बैबार, इंसानों के प्रतीब बहुती सांत होता है आप जिस भी सकंक को पालने वाले से पूछोगे, तो वो यही बताएगा कि ये बहुती इमानदार और प्यार करने वाला और डिसिप्लेन में रहने वाला जानवर है इसलिए इन्हें पालना बहुती आसान होता है नमर थ्री पर है बेबी फैनिक फोक्स, ये फोक्स मेलनी सहरा रेगिस्तान और एरेविक रेगिस्तान में पाई जाती है जो कि क्यूट होने के साथ साथ बहुती कूल जानवर भी होता है फैनिक फोक्स, फोक्स की नसल की सबसे छोटी प्रजाती होती है ये 14 साल तक जी सकते हैं जो कि डॉग की एज के बरावर है और इसका बजन 700 ग्राम से 1 किलो ग्राम तक होता है इसलिए इन्हें भार ले जाना भी बहुत आसान होता है ये छोटी सी फॉक्स बहुती तेज होती है और इसे दोड़ने के लिए बड़े से रूम की भी जरूरत हो होती है और इसकी सबसे खास बात होती है कि ये कुछ दूरी तक ओड़ी भी सकता है जो कि आप वीडियो में देखी पा रहे होंगे और लोगों को अपनी और और भी ज्यादा अकरसित इनकी आखे करती है इनकी वीडियो इंटरनेट पर इतनी ज्यादा वाइरल होती है जिन में इंटरनी पर लाकों करोणों में वीज होते है इनकी देखी रहे करना भी इजी है क्योंकि इन्हें खाने में फलफने भी रक सकते हैं या इन्हें अपर रखने के लिए एक थे ऩर्वी बना सकते हैं मिन्से या इसobyl को पांडने का मोगा मुम नहीं को इससे अपने पास उसे यूनीक है इन्हें देखने के बाद आपको इनसे बिल्कुल भी डर नहीं लगेगा बलकि इन्हें छुने का ही मन करेगा ये देखने में बहुत ही छोटे और रूई के बॉल जैसे होते हैं इन प्यारे से चिमकाद़ों को केरेबियन भाइट टेंट मेकिंग बैट या पाते हैं इसी लिए इनके लिए टेंट मेकिंग बैट सब दियूज किया जाता है ज्यादा तर ये पत्तियों के नीचे ही अपने लाइफ बिताते हैं और ये बहुत ही कम देखने को मिलते हैं बहुत ही कम चांसे है कि ये किसी को देखने को मिले तो गाईज आपको इन सभी क्यूट जानबरों में से सबसे क्यूट जानबर कौन सा लगा और के आपने इन में से किसी भी जानबर को रियल लाइफ में देखा है ये मुझे नीचे कमेंट करके जरूर बताना तो गाईज आज के लिए वीडियो में बस इतना ही वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर देना सेर कर लेना अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ जिसते कि उन्हें भी दुनिया के इन टॉप टैन क्यूट एनिमिल्स के बारे में पता चल सके तो मिलते हैं एक और नई इंट्रस्टिंग वीडियो में तब तक के लिए बाई